नमस्कार दोस्तों, सुबह सुबह आज मैं आपको बहुत बड़ी खुशखबरी देने वाला हूं सभी वाहन चालकों के लिए। अगर आपके पास ऑटो रिक्शा है, ग्रामीण सेवा है, फटफट सेवा है, या फिर काली पीली टैक्सी है, या फिर ओला उबर की कैब है, या इसके अलावा भी किसी प्रकार का कोई भी कमर्शियल वाहन है, तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि सभी ड्राइवर भाइयों के लिए क्या बड़ी खुशखबरी आई है। दोस्तों, राजपुरा अथॉरिटी जाकर मैंने लगभग दो से तीन वीडियो वहां पर बनाए हैं। वहां यूनियन वालों का भी मैंने इंटरव्यू लिया है और वहां पर आए ड्राइवर भाइयों का भी इंटरव्यू लिया है। तो जो भी यूनियन वहां पर आई थी और जो भी ड्राइवर मुझे मिले थे, उनका कहना यह था कि राजपुरा अथॉरिटी के अंदर ड्राइवर भाइयों को परेशान किया जा रहा है, उनके काम नहीं हो रहे हैं। तो यहाँ पे एक चीज मैं क्लियर कह देना चाहता हूँ, कोई भी डिपार्टमेंट हो, अगर उस डिपार्टमेंट में जनता का काम नहीं हो रहा है तो उसका जिम्मेदार उस डिपार्टमेंट का जो सबसे बड़ा अधिकारी होता है या निचले स्तर का अधिकारी होता है वही होता है, क्योंकि उसी के अंडर में ये सारे कार्य होते हैं। तो ऐसे अफसरों को इस चीज का संज्ञान लेना चाहिए, उन पर कार्रवाई करनी चाहिए और जनता के काम को सुचारू रूप से करने का आदेश देना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं हो पा रहा था। ड्राइवर भाई परेशान थे, यूनियन वाले भी परेशान थे और कई यूनियनों ने तो बहुत बड़े-बड़े आरोप लगाए थे दिल्ली ट्रांसपोर्ट के स्पेशल कमिश्नर शहजाद आलम जी पर। इसकी पुष्टि मैं नहीं कर सकता, ये तो वो खुद यूनियन वाले कर सकते हैं जिन्होंने आरोप लगाए थे। शायद उनके पास सबूत होंगे, मेरे पास ऐसा कोई सबूत नहीं है। तो खुशखबरी की बात यह है कि जैसे कि यूनियन वाले कह रहे थे कि राजपुरा अथॉरिटी के अंदर काम नहीं हो रहा है और ड्राइवर भी कह रहे थे काम नहीं हो रहा है, हम बहुत परेशान हैं, हम तीन महीने चार महीने से चक्कर काट रहे हैं और हमारे काम नहीं किए जा रहे हैं। तो जैसा कि मैंने बताया, किसी भी क्षेत्र का कोई भी डिपार्टमेंट हो, अगर उसमें काम नहीं होता है तो उसके आला अधिकारी ही जिम्मेदार होते हैं। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताने जा रहा हूं, उसको ध्यान से सुन लेना। दिल्ली ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के स्पेशल कमिश्नर शहजाद आलम जी का दिल्ली से ट्रांसफर कर दिया गया है। अब उनको जम्मू कश्मीर भेज दिया गया है। अब जो यूनियन वाले थे जो आरोप लगा रहे थे या फिर जो ड्राइवर भाई थे जो कह रहे थे हमारे काम नहीं हो रहे हैं, तो अब जो नए स्पेशल कमिश्नर आएंगे उनके कार्यकाल में क्या ड्राइवरों के काम होंगे या नहीं होंगे, ये तो दोस्तों समय ही बताएगा। इसकी भविष्यवाणी पहले से नहीं की जा सकती। लेकिन यहाँ पर मैं एक चीज आपको बताना चाहूंगा, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के स्पेशल कमिश्नर शहजाद आलम जी के ट्रांसफर से कई सारी दिल्ली की ऐसी ट्रांसपोर्ट यूनियन है जो काफी खुश हैं। अब उनकी खुशी कितने दिन चल पाती है या नहीं चल पाती है ये तो समय बताएगा दोस्तों, क्योंकि आने वाले समय में जो भी नए स्पेशल कमिश्नर आएंगे वो किस प्रकार से कार्य करवाते हैं इसका पता तो तभी चलेगा। तो आप भी उस समय का इंतजार कीजिए, हम भी उस समय का इंतजार करेंगे और मिलेंगे आपको किसी और जानकारी से भरपूर वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।